नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए स्टडी फॉर civil services के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
दोस्तों lower pcs mains की answer key देख लेते हैं। प्रश्न संख्या एक से लेकर पाँच तक यहाँ जो आप देख रहे हैं ये ग्राफ पर आधारित क्वेश्चन है और ये बुकलेट सीरीज जी है। ठीक है, आपका जो भी क्रम है उसमें प्रश्न को आप उसी क्रम से देख सकते हैं। अब इसमें आप ग्राफ को ध्यान से देखिए, द हिंदू समाचार पत्र की 2012 से लेकर 2017 की प्रसार वृद्धि के बारे में ये ग्राफ आपको जानकारी दे रहा है। देखिए इसमें प्रश्न पूछा गया है कि किस वर्ष से द हिंदू समाचार पत्र के प्रसार में कमी आना शुरू हुई है। तो अब यहाँ आप ग्राफ को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि वो समय कौन सा हो सकता है, तो ये 2016 है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया कि किस वर्ष से द हिंदू समाचार पत्र, कितने वर्षों में द हिंदू समाचार पत्र का प्रसार सभी वर्षों में द हिंदू समाचार पत्र के औसतन प्रचार से कम रहा है, वो वर्ष आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, यहाँ पर पूछा गया है कि कितने वर्षों में, यानी वर्षों की संख्या बतानी है न कि वर्ष। तो इसका जो राइट आंसर है वो इसमें सी वाला आयोग ने माना है तीन। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। 2017 में द हिंदू समाचार पत्र का प्रसार वर्ष 2013 में प्रसार का कितना गुना है, तो यहाँ आप चार्ट देख सकते हैं। फिलहाल ये जो तीसरा वाला है इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, 1.48। इसके बाद नेक्स्ट फोर्थ को देखते हैं। 2015 में समाचार पत्र का प्रसार वर्ष 2012 में प्रसार से कितना, अ, प्र-, कितने प्रतिशत ज़्यादा है आपको ये बताना था। तो इसमें आप देख सकते हैं 115 प्रतिशत दिया है, एक सौ दस दशमलव चार आठ फीसदी दिया है, इस प्रकार से है। और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें बी वाला हो जाएगा, इसे हमने देखा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया है कि सभी वर्षों में समाचार पत्रों का हजारों में कुल प्रसार और 2013 से लेकर 2016 तक समाचार पत्र का हजारों में कुल प्रसार, इनके बीच में अंतर कितना है। तो ये जो फिफ्थ वाला है इसमें डी वाला आप चुनेंगे, यहाँ आप देख रहे हैं। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। यहाँ पर छह से लेकर दस तक जो तालिका दी है उसके आधार पर उत्तर देना है और निम्नलिखित तालिका जो दे रखी है उसमें चार दुपहिया वाहन निर्माताओं के 2015 से लेकर 2020 तक के घरेलू विक्रय को दर्शाया गया है। तो यहाँ आप देखिए हीरो है, होंडा है, पहले हीरो और होंडा एक ही में होते थे लेकिन अलग-अलग हो गए, और टीवीएस है और बजाज है। इस प्रकार से आप देख रहे हैं 2015 से लेकर 2020 तक सभी अंक जो है यहाँ हजार में है, ऐसा कहा गया है। तो पूछा ये जा रहा है छठवें क्वेश्चन में कि कितने वर्षों में हीरो निर्माता का घरेलू विक्रय सभी वर्षों में हीरो निर्माता और औसत घरेलू विक्रय की तुलना में कम रहा है। तो ये जो छठवां क्वेश्चन है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा, यहाँ पे दो वाला। ठीक है, इसके बाद अगले वाले को देखिए, दो, अ, 2019 में दुपहिया वाहनों के घरेलू विक्रय की संख्या 2016 में दुपहिया वाहनों की घरेलू विक्रय की संख्या के लगभग कितने प्रतिशत अधिक या कम रही है, दोनों चीज हो सकती है। तो ये जो सातवां है इसका सी वाला सही है, 24.82% परसेंट के हिसाब से।
नेक्स्ट 2016 से लेकर 20 तक हीरो के दुपहिया वाहनों में घरेलू विक्रय की संख्या, तो इसमें घरेलू विक्रय से अनुपात पूछा है टीवीएस की तुलना में, तो ये जो आठवां है ना इसका बी वाला सही है, ठीक है, बी वाला इसका है 1.34। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं नाइन्थ, और इसमें कहा जा रहा है कि किस वर्ष में दुपहिया वाहनों के घरेलू विक्रय की संख्या औसत न्यूनतम है, तो इसमें आप देख लीजिए, और इसका जो राइट आंसर था वो आयोग ने माना है डी वाला, यानी 2016। इसके बाद दसवें को देखते हैं, बजाज के दुपहिया वाहनों के घरेलू विक्रय की औसत संख्या होंडा के दुपहिया वाहनों के घरेलू विक्रय की औसत संख्या से लगभग कितने प्रतिशत अधिक या कम है, तो इसका हो जाएगा डी वाला, इसे आप देख रहे हैं four point two three percent. Eleventh को देखिए, अब यहाँ से अलग है, तो इसमें कहा जा रहा है कि कौन सा एक अन्यों से संबंधित नहीं है। अब यहाँ जो विकल्प दिया है उसमें आप देखें कि जो क्वेश्चन है उसमें हाथी इनसे बाहर है, बाकी जितने भी हैं जैसे तेंदुआ है, काउगर है, सिंह है, ये एक जैसे हैं। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपसे कहा जा रहा है कि मिलन ने एक रुपए में दस टॉफी खरीदी है, ट्वेंटी फाइव परसेंट लाभ के लिए उसे कितने रुपए में, मतलब एक रुपए में कितनी बेचनी चाहिए, ये पूछा जा रहा है। तो ये जो बारहवां है इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, यानी आठ, टोटल आठ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया कि कृत्रिम भाषा से अनुवादित शब्द हैं। अब इसमें दिया हुआ है कि जो ये शब्द है, मतलब यहाँ अक्षर दिए हुए हैं, उनका शब्द कॉम्बिनेशन है, तो इस पूरे शब्द युग्म का जो अर्थ होता है वो फैन बेल्ट होता है। और यहाँ देखिए इस प्रकार से दिया हुआ है। अब आपको ये बताना है कि किस शब्द का अर्थ सीलिंग टाइल होगा। अब इसमें आपको reasoning वाला जो लॉजिक है वो लगाना होगा और तेरहवें का जो राइट आंसर है वो इसमें डी वाला हो जाएगा, ठीक है, डी वाला इसका माना गया है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसमें नौ सौ रुपए की राशि पर पाँच प्रतिशत जो प्रतिवर्ष वार्षिक साधारण ब्याज की दर है उस पर नब्बे रुपए जो है ब्याज के रूप में प्राप्त करने के लिए कितना समय लगेगा, तो ये जो चौदहवां है इसका बी वाला हो जाएगा, ठीक है, दो वर्ष, दो वर्ष। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आपसे कहा गया कि यक्स का तीस प्रतिशत जो है वो एक सौ बीस रुपया है, तो यक्स का मान कितना है ये आपको बताना है, तो यह आप निकाल सकते हैं और फिफ्टीन का जो राइट आंसर है वो ए वाला होगा चार सौ रुपया। इसके बाद अगले वाले को देखिए, सोलहवें में कहा गया कि दी गई वर्णमाला में बाएं से सातवें अक्षर और दाएं से दसवें अक्षर के बीच में कौन सा अक्षर होता है, मतलब मध्य अक्षर कौन सा है, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी वाला है, एल होगा। यहाँ जो अल्फाबेट दिए है ना ए से लेकर जेड तक, उसमें एल होगा, इसे आप देख रहे हैं। इसके बाद सोलहवें के बाद आगे बढ़ते हैं। सोलहवें के बाद सत्रहवें में देखिए कहा गया कि इन शब्दों में वर्णमाला के क्रम को व्यवस्थित कीजिए और उस शब्द का चयन कीजिए जो सबसे लास्ट में आएगा। तो जो सत्रहवां आप देख रहे हैं उसमें सबसे लास्ट में कौन सा आएगा, ये प्रोग्राम आएगा। इसमें अगर आप देखें तो जो प्रोग्राम है वो सबसे लास्ट में आएगा। इसके बाद एटीन को देखिए डिक्शनरी के हिसाब से रोज कूटित है, मतलब रोज जो शब्द है उसको कूट में परिवर्तित किया गया है, तो ये तीन आठ पाँच छः इस रूप में दिखाई देता है। तो आपको चेयर को यहाँ कूट में दिखा दिया गया है, मतलब ये दोनों कूट में लिखे गए हैं, कोड वर्ड में लिखे गए हैं। चेयर का जो कोड है वो क्या है, आठ नौ सात छः तीन है। इसी प्रकार से जो प्रीच है वो भी यहाँ कोड में लिखा गया है, लेकिन सर्च का आपको बताना है। तो सर्च का अगर आप निकालेंगे तो अट्ठारहवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, five six seven three eight nine.
इसके बाद 19 को देखिए, नीचे दिए गए शब्दों के अर्थपूर्ण क्रम को व्यवस्थित कीजिए। तो राष्ट्र है, गांव है, तालुका है, जिला है, राज्य है। अब इसमें जो उन्नीसवां है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा, यानी दो तीन चार पाँच एक, ये इसका क्रम परफेक्ट है। इसके बाद बीसवें को देखते हैं, अनिल चिंतन से छह साल छोटा है, यदि उसकी आयु में सापेक्ष अनुपात, मतलब उनकी आयु में सापेक्ष अनुपात पाँच आठ का है, तो अनिल की आयु कितनी है। अब इसमें जो बीसवां आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर डी था, दस, ठीक। इसके बाद इक्कीसवें को देखिए, इसमें एक दंड आरेख बना हुआ है और इक्कीस से लेकर पच्चीस तक उसी के आधार पर आंसर देना है। तो यहाँ आप देखिए कि वर्ष दिया है और जो सेलुलर फोन का विक्रय है वो दे रखा है। तो पूछा जा रहा है कि दो हज़ार से दो हज़ार एक के बीच में विक्रय प्रतिशत में कमी कितनी थी। तो इक्कीस का जो ए वाला आंसर है वो सही होगा अट्ठाईस परसेंट। ट्वेंटी टू को देखिए, सेलुलर फोन के औसत विक्रय से दो हज़ार में, मतलब सन दो हज़ार में सेलुलर फोन के विक्रय का अनुपात कितना है, तो बाईस में का आप देखिए डी वाला सही हो जाएगा, यहाँ सड़सठ और पचास का अनुपात है। इसके बाद दो हज़ार दो से लेकर उन्नीस सौ निन्यानवे के लिए सेलुलर फोन के विक्रय में अंतर है, कितना अंतर है आप देखिए, तो इसका जो तेईस है ना इसका ए हो जाएगा दस हज़ार, ठीक। इसके बाद अगले वाले को देखिए चौबीस, इसमें कहा जा रहा है कि सभी वर्षों में सेलुलर फोन के औसत विक्रय की तुलना में कितने वर्षों में सेलुलर फोन का विक्रय अधिक है, तो यहाँ आप वर्षों की संख्या गिन लीजिए टोटल और हो जाएगा तीन, तीन वर्षों में। पच्चीस को देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि दो हज़ार एक तक, मतलब उन्नीस सौ निन्यानवे और सन दो हज़ार एक में सेलुलर फोन के विक्रय का योग किस वर्ष के विक्रय के बराबर है, तो इन दोनों का एक साथ पूछा है और इसका जो राइट आंसर था वो नाइनटीन नाइंटी सेवन होगा, इसे आप देख रहे हैं। इसके बाद छब्बीस को देखिए, अब यहाँ से क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हो गया है। तो छब्बीस में आपसे कहा जा रहा है कि आपकी कक्षा में आपके बगल में बैठा एक सबसे अच्छा दोस्त अचानक बीमार पड़ जाता है, उसे तेज बुखार है और सांस लेने की दिक्कत वाली शिकायत है, तो आप क्या करेंगे, डर के मारे वहां से निकल जाएंगे ताकि बीमार न पड़े, कोरोना न हो जाए, या स्कूल के अधिकारियों को सूचना देंगे। इस प्रकार से यहाँ ऑप्शन दिया है। अब आपकी बुद्धि यहाँ चेक की जा रही है, तो इसका जो करेक्ट यहाँ लॉजिक है वो बी वाला होगा। तत्काल आप स्कूल के जो अधिकारी हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उन्हें सूचित करेंगे और उसके माता पिता को भी बताएंगे, ये काम होता है। इसके बाद अगले वाले यानी सत्ताईस को देखिए, स्पष्ट संदेश भेजने के लिए महत्वपूर्ण लिखना, बोलना, पढ़ना, शारीरिक हाव भाव, कौशल, ये सब क्या कहलाता है। तो ये जाहिर सी बात है क्या कहलाएगा, संप्रेषण कहलाएगा। इसी को तो संप्रेषण कौशल यानी कम्युनिकेशन स्किल कहा जाता है। अट्ठाईस को देखिए, परीक्षा हॉल में प्रवेश करने से पहले आपके पीछे बैठने वाला आपका मित्र आपको ऐसे बैठने के लिए कहता है कि वह आपके उत्तरों की नकल उतार सके, मतलब आपकी कॉपी में से देखकर लिख सके। तो आप क्या करेंगे, मतलब वह उन उत्तरों की नकल करेगा जो उसे नहीं आते, तो जाहिर सी बात है नकल उसी की की जाती है। तो आप क्या करेंगे, आप उपकृत करेंगे क्योंकि वो आपका बहुत अच्छा दोस्त है, मतलब आप उसके ऊपर एहसान करेंगे और ऐसा कर देंगे। अब ये जो अट्ठाईस है इसका, इसमें जितने भी विकल्प दिए हैं उसमें से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। अपने दोस्त को विनम्रता से बताएंगे कि आप मदद नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपको पकड़े जाने और दंडित होने का भय है, ये सही है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यानी उनतीस में कहा गया कि लॉजिक बम के लिए सही है, मतलब कौन सा लॉजिक जो है वो इस, इसमें बम के लिए सही है। तो यह घुसपैठियों द्वारा मालवेयर में अंतर्विष्ट कोड है, ये सभी है, या इसमें से निश्चित फाइल की उपस्थिति अनुपस्थिति द्वारा विशिष्ट तारीख समय पर ट्रिगर किया जाता है या निष्क्रिय पड़ा रहता है और जब तक पूर्व परिभाषित अवस्था नहीं प्राप्त हो जाती है तब तक सक्रिय नहीं होता है, तो इसका बी हो जाएगा। ठीक है, ये सभी, अब यहाँ पे ये नीचे रहना चाहिए था लेकिन बीच में घुसा दिया है, कोई बात नहीं, ये सभी। इसके बाद देखिए थर्टी, आधुनिक कंप्यूटर का जनक किसको माना जाता है? तो भाई आधुनिक कंप्यूटर के जनक की बात की जाए तो ये सी वाला हो जाएगा। ठीक, चार्ल्स बैबेज, पुराने कंप्यूटर की बात यहाँ बात नहीं हो रही। कौन सा ब्लॉक डिवाइस नहीं है आप बताइए, तो थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट का जो बी वाला आंसर है वो सही होगा, रैम। ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसके बाद एसएसडी का फुल फॉर्म क्या है आपको ये भी बताना है, तो थर्टी टू का जो राइट आंसर है वो इसमें क्या हो जाएगा, सी वाला, सॉलिड स्टेट ड्राइव। इसके बाद अगले वाले को देखिए, इंटरनेट में प्रोसेस टू प्रोसेस संचार के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है, बस ये बताना है आपको। तो इसका जो डी वाला आंसर है वो परफेक्ट होगा, ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल। इसके बाद 34 को देखिए, 34 में आपसे कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से वायरलेस संचार की गुणवत्ता को प्रभावित नहीं करता है, तो इसका जो 34 है इसका भी डी हो जाएगा, संयोजन, संयोजन उसको प्रभावित नहीं करता है, बाकी सब करते हैं। इसके बाद 35 में कहा गया कि कौन सी निम्न पावर लोकल एरिया वायरलेस संचार तकनीकी है, तो 35 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, यानी ब्लूटूथ, ब्लूटूथ इससे संबंधित है। इसके बाद 36 को देखिए, वह उद्योग जो कि खनिजों का उपयोग कच्चे माल के तौर पर करता है वो क्या कहलाता है, तो इस प्रकार का उद्योग क्या कहलाएगा, ये खनिज आधारित उद्योग होगा। सिंपल सी बात है, इसमें बहुत सीधा आंसर आपको देना था। इसके बाद 37 में सीआरटी का फुल फॉर्म आपसे पूछा है और 37 का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसके बाद 38 को देखिए, कैथोड रे ट्यूब, बायस की भूमिका का वर्णन इसमें से कौन सा करता है आपको चुनना है, तो 38 का जो राइट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा, बी वाला हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 39 में आपसे कहा गया कि भ्रंशोत्थ पर्वतों में निम्नतर खंड होते हैं, क्या होते हैं आप बताइए। तो 39 का जो करेक्ट, करेक्ट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा। ये द्रोणिका होते हैं, यानी गार्बेन इन्हें कहा जाता है, ग्रेबेन कहा जाता है। ठीक है, द्रोणिका हिंदी में बोलते हैं। इसके बाद चालीसवें को देखते हैं, लौह अयस्क की प्रमुख जो खदान है कुद्रेमुख, वो किस राज्य में है आपको बताना है। चालीसवां आप देख रहे हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, कर्नाटक राज्य में है। कौन सा उद्योग टेलीफोन, कंप्यूटर आदि का निर्माण करता है, तो ये कौन सा उद्योग हो जाएगा, 41 का क्या होगा फिर, 41 का हो जाएगा डी वाला, ये इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग होता है। निम्नलिखित श्रेणी का जो यहाँ पे निम्न श्रेणी का भूरा कोयला है वो कहलाता है, क्या कहलाता है आप बताइए, तो भूरे कोयले को क्या कहते हैं, इसका जो करेक्ट आंसर है वो लिग्नाइट हो जाएगा, लिग्नाइट कोयला होता है। 43 में आपसे कहा गया कि उत्तर पश्चिमी भाग में निम्नलिखित में से किस एक के कारण शीतकाल में वर्षा होती है, तो ये पश्चिमी विक्षोभ होता है भाई, उसी की वजह से होता है। मालविकाग्निमित्र मित्र पुस्तक जो है ये किसने लिखी है, तो ये कालिदास के द्वारा लिखी गई है। मालविका और अग्निमित्र की कहानी है, पुष्यमित्र शुंग का पुत्र था अग्निमित्र। इसके बाद 45 को देखिए, शुष्क मृदा जिसमें कि ठोस और छिद्र दोनों शामिल होते हैं, उसका इकाई आयतन द्रव्यभार कहलाता है, क्या कहलाता है आप बताइए। तो इसमें आप देखें कि 45 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, स्थूल घनत्व यानी बल्क डेंसिटी कहलाता है। ठीक है, बल्क डेंसिटी उसको कहा जाता है। 46 को देखिए, निम्नलिखित में से किन चट्टानों के स्तरों में खनिज निक्षेपित अथवा संचित होते हैं, तो 46 का क्या होगा, ए हो जाएगा अवसादी चट्टान में, जो सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं उसमें होता है। 47 को देखिए, देशांतर की, देशांतरण की आबादी की संख्या विस्तार और संयोजन को बदल देता है।
तो यहाँ क्या भरा जाएगा बताइए। और 47 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, प्रस्थान और आगमन दोनों क्षेत्र, यहाँ पर वो चीज भरी जाएगी। इसके बाद अगले वाले को देखें, 48 में आपसे कहा जा रहा है कि इंडियन सोशियोलॉजिस्ट का प्रकाशन लंदन में किसने किया था, तो ये बी वाला हो जाएगा श्यामजी कृष्ण वर्मा। शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या था? फरीद था, आप भी जानते हैं। पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? भाई अब इसको बताने की जरूरत नहीं है, ये आयोग भी जानता है और आप भी जानते हैं। 1908 में मुजफ्फरपुर में न्यायाधीश किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किसने किया था? ये सब, ये सब कुछ हलवा क्वेश्चन है जो कि आपको आराम से करने थे। तो इसमें प्रफुल्ल चंद चाकी और खुदीराम बोस होगा। खुदीराम बोस पकड़े जाते हैं, प्रफुल्ल चंद चाकी आत्महत्या कर लेते हैं। माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार जो है, मांटफोर्ड सुधार इसको कहा जाता है। तो इसमें आप देखिए कि कहा जा रहा है कि महत्वपूर्ण विशेषता इसकी क्या है। अब बावनवें का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, यानी जो केंद्र और रियासतों के बीच में शक्ति का विभाजन और द्विशासन की बात की गई थी वो चीज़ दिखाई देती है। 53 में गांधी जी के सत्याग्रह के सिद्धांत के बारे में कौन सा सत्य नहीं बताना था, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, यानी यहाँ पर जो परहेज है वो इसमें शामिल नहीं था। हालांकि परहेज गांधी जी करते थे लेकिन स्पष्ट रूप से इसमें वर्णित नहीं था। चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी। पूना समझौता 1932 किसके बीच में हुआ था? तो अंबेडकर इसमें खासे नाराज थे और उन्हीं को मनाने के लिए समझौता होता है। तो पचपनवें का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? ए, अंबेडकर और गांधी, ठीक है, इन दोनों जने के बीच में होता है पूना पैक्ट। 56 को देखिए, कहा जा रहा है कि 2020-21 में भारत का कुल स्टील निर्यात कितना रहा है? तो भारत का स्टील निर्यात कितना रहा है बताइए इसमें से। बी वाला हो जाएगा 10.7 मिलियन टन एग्जैक्टली। इसके बाद देखिए आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रकाशित होता है, अब ये बताइए आप। तो वित्त मंत्रालय ही पब्लिश करता है बजट और दोनों ये आर्थिक सर्वे दोनों देता है। दस रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? तो आरबीआई के गवर्नर का होगा, ठीक। निम्नलिखित में से बैंक और उसके उद्देश्य का कौन सा संयोजन सही है? 59 को आप देख रहे हैं। अब इसमें ए हो जाएगा आरआरबी और कृषि अर्थ प्रबंध वाला जो इसमें लॉजिक है वो सही है। इसके बाद साठवें को देखते हैं, सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य किसी आयु समूह, आयु समूह के बच्चों को शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करना है। तो ये जो साठवां आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा छह से चौदह। इसके बाद अगले वाले को देखिए, इसमें कहा गया कि कौन सा संगठन ऑपरेशन ग्रीन को क्रियान्वित करता है, तो 61 का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये नेफेड है। इसके बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक श्रम अवशोषक क्षेत्र कौन सा है, अवशोधक क्षेत्र कौन सा है, ये आपको बताना है। तो 62 का जो राइट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा, ठीक है, प्राथमिक क्षेत्र। इसके बाद 63 को देखिए, मानव पूंजी के निवेश को किसके द्वारा किया जा सकता है, तो 63 का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। इसे आप देख रहे हैं, 63 को आप देख रहे थे, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें क्या होगा फिर बी वाला हो जाएगा, सभी तीन। सभी तीन का मतलब क्या, शिक्षा, चिकित्सा, देखरेख, प्रशिक्षण आदि सभी कुछ। इसके बाद 64 को देखिए, एनएफडब्ल्यूपी का तात्पर्य क्या है, मतलब फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है, और ये जो 64 है इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, national food for work programme. 65 में कहा गया कि राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, जरा बताइए। तो इसका हो जाएगा बी वाला, राज्यपाल होता है। भाई राज्य सरकार है तो उसमें राष्ट्रपति का जो प्रतिनिधि है वही रहेगा। भारतीय संविधान की दी गई निम्नलिखित में से किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून का प्रावधान दिखाई देता है, तो ये छाछठवें का जो राइट आंसर आयोग ने माना है और वही सही है, दसवीं अनुसूची, ठीक। सड़सठवें को देखिए, भारतीय संविधान में संघवाद निम्नलिखित में से किस देश से लिया गया है, जरा बताइए। तो इसका हो जाएगा बी वाला, कनाडा से लिया गया है, ठीक है, कनाडा से लिया गया है।
68 को देखिए, प्रावधान दिया है, अनुच्छेद दिया है, मिलान आपको करना है और इसमें जो सही मिलान है इसके हिसाब से देखिए। कहा जा रहा है ना कि मिलान करके बताइए कि कूट कौन सा चुना जाएगा। और इसका जो राइट आंसर है, ये आप देख रहे हैं कौन सा? अड़सठवां। अड़सठवें का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा। बी के अकॉर्डिंग इसको मिला लेंगे, दूसरा, तीसरा, पहला, चौथा, ये क्रम है इसका, आप भी जानते हैं। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यानी उनहत्तरवें प्रश्न को। संविधान सभा का पहला अधिवेशन कब हुआ था आपको ये बताना है तो आप जानते हैं कि नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस की तारीख थी। इसके बाद सत्तरवें में कहा जा रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना का मूल उद्देश्य सुरक्षित करना है। क्या सुरक्षित करना है आप बताइए? तो डी वाला, व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता अखंडता को सुनिश्चित करना है, ये चीज है। इकहत्तरवें में कहा गया कि कौन सा वह मूल सिद्धांत है जिसका कि संसदीय शासन प्रणाली के संचालन में इस्तेमाल होता है? तो 71 का जो राइट आंसर था आयोग ने माना और वही सही है, ए वाला होगा, यानी कार्यपालिका और विधायिका जो है उसका आपस में तालमेल, यानी कार्यपालिका जो है वो विधायिका के प्रति उत्तरदायित्व रखे। इसके बाद 72 को देखिए, भारत जैसे देशों के लिए उपयुक्त संघवाद का श्रेष्ठ स्वरूप क्या है? तो इसमें आप देखें कि जो 72 है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सहकारी संघवाद, यानी कोऑपरेटिव जो फेडरलिज्म है वो यहाँ बेहतर माना जाएगा। 73 को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन संसद सदस्यों की अयोग्यता के संबंध में निर्णय लेता है? तो 73 का क्या होगा फिर? सी वाला हो जाएगा, भारत का राष्ट्रपति लेता है और कोई नहीं ले सकता है। 74 में आपसे कहा गया कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, मतलब हमारे राज्य यानी यूपी में कहाँ पर स्थित है ये बताना है। तो इसका ये हो जाएगा लखीमपुर खीरी, खीरी नहीं होता है, खीरी होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75 में आपसे कहा गया कि लंगड़ा आम किस राज्य, मतलब कौन से राज्य, तो यहाँ आपको पता है कि यूपी होगा, लेकिन किस जिले की विशेषता है, तो ये वाराणसी की है, आप भी जानते हैं बनारस का लंगड़ा आम। इसके बाद 76 को देखिए, 76 में आपसे कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत है, तो इसमें जो 76 है ना इसका सी वाला हो जाएगा, परमाणु विद्युत संयंत्र वाला इसमें गलत है जो कि यहाँ लखनऊ में घुसा दिया है, बाकी सब सही है। 77 में देखिए, जनगणना 2011 के हिसाब से सर्वाधिक और न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले आपको बताने थे, और 77 का डी हो जाएगा यानी इलाहाबाद और महोबा। इसके बाद फैयाज खां के द्वारा स्थापित रंगीला घराना किस स्थान पर स्थित है आपको बताना था 78, और 78 का सी हो जाएगा, यह आगरा में स्थित है, लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। 79 में कहा गया कि एक व्यक्ति की ईमानदारी, सम्मान, न्याय और दूसरों की मदद करना सभी क्या है, ये क्या चीज़ है, तो 79 में आप चुन लीजिए ए वाले को, ये नैतिक मूल्य होते हैं और कुछ नहीं होता, मोरल वैल्यूज होती हैं। इसके बाद अब आगे ही ब्लैंक स्पेस है और कहा जा रहा है कि महिलाओं को सामाजिक और आर्थिक रूप से सशक्त बनाने में मदद करता है क्या, मतलब कैसे वो सशक्त बनेंगी ये पूछा जा रहा है। तो जो 80 वाला है इसमें ऊपर वाला ही है, शिक्षा उनको दी जाए तो सबसे अच्छा तरीका है वो सशक्त बनेगी, अपने भले बुरे को समझेंगी। इसके बाद इक्यासीवीं में कहा गया कि नेता को हमेशा क्या करना चाहिए, तो नेता को हमेशा घोटालेबाजी करनी चाहिए और पैसा देकर चुनाव लड़ना चाहिए, झूठी झूठी बातें करनी चाहिए, ये आजकल का तरीका है। लेकिन नैतिक दृष्टि से क्या करना चाहिए, तो 81 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए नेतृत्व करना चाहिए, जो कि आजकल के नेता बिल्कुल नहीं करते।
इसके बाद 82 को देखते हैं। टोक्साफेन कीटनाशी के रूप में काम करता है तो किस तरह का कीटनाशी ये है? अब इसमें उदर विष और संपर्क विष में लोग कंफ्यूज थे और इसका जो करेक्ट आंसर था उसमें आयोग के द्वारा भी माना गया, वो सी वाला था, उदर विष। ठीक, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, किस संकेंद्रित जैविक खाद में फास्फोरस की मात्रा सबसे ज्यादा होती है? तो फास्फोरस की मात्रा सबसे ज्यादा किसमें होती है? ये जो भापित अस्थि चूर्ण होता है, हड्डियों में फास्फोरस पाया जाता है, आप भी जानते हैं, तो 83 वाला हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यानी 84 को, कंद फसलों में, कंद फसलों के नाम यहाँ दिए हुए हैं, उसमें से किसे गरीब का मित्र कहा जाता है? तो चौरासीवें का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। ठीक है, आलू को कहा जाता है गरीबों का दोस्त। वृद्धि अवरोधी इसमें से कौन सा नहीं है आपको बताना है, तो 85 का करेक्ट आंसर फिर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा, मैलेइक हाइड्रोजन, ये वृद्धि अवरोधी नहीं है, बाकी सभी हैं। इसके बाद 86 को देखिए, कौन सी फसल स्वपरागित होती है, माफ कीजिएगा पर परागित होती है, यानी दूसरे जीवों के द्वारा परागण होता है, तो 86 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी वाला हो जाएगा, सोरगम। बोर्दो मिश्रण कि, किसके द्वारा खोजा गया था आपको ये बताना है, तो 87 का करेक्ट आंसर डी होगा, यानी प्रोफेसर मिल, यहाँ आप देखिए प्रोफेसर मिलर डेट के द्वारा, यहाँ आप देख सकते हैं। इसके बाद 88 में कहा गया कि आलू का जो पर्ण वेलन विषाणु होता है, यानी लीफ रोल वायरस इसको कहा जाता है, वो किसके द्वारा फैलता है, प्रेषित कैसे होता है, वो आपको बताना है। तो 88 का जो राइट आंसर है वो इसमें कौन सा होगा, बी वाला हो जाएगा, ये एफिड्स के द्वारा फैलता है। इसके बाद 89 में कहा गया कि मशरूम के प्रकारों में कौन सा एक भारत के कुल उत्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, तो जायंट मशरूम है, इसमें से कुछ नहीं है, पैडी स्ट्रॉ है और व्हाइट बटन है। अब बताइए, तो देखिए 89 का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा, ये व्हाइट बटन मशरूम होता है जो कि सबसे प्रमुख योगदान देता है। इसके बाद 90 को देखिए, कहा गया कि भारतीय राज्य में एशिया का सबसे लंबा द्रुत गति परीक्षण मार्ग नाइट्रेक्स अनावरित हुआ था कैसे, तो यहाँ आप देख सकते हैं, और ये जो 90 वाला है इसका करेक्ट आंसर फिर क्या होगा, इसमें से बी वाला हो जाएगा। ठीक है, बी वाले का मतलब क्या है, मध्य प्रदेश। ठीक, मध्य प्रदेश इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 91, अंतः प्रजनन अवनति ज्यादातर इसमें अवलोकित होती है, किसमें अवलोकित होती है आप बताइए, तो इसका डी हो जाएगा, जो पर परागित फसलें होती हैं उसी में दिखाई देती है ज्यादातर, उनमें समस्या अधिक होती है। इसके बाद 92 को देखिए, पेपल ये किस देश में संयुक्त राज्य अमेरिका के बाहर क्रिप्टो करेंसी सेवाओं का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विस्तारण शुरू कर रहा है, वो देश कौन सा है, तो वो देश कौन सा हो जाएगा, यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा, यानी यूके। इसके बाद अगले वाले को देखिए 93, कोविड 19 वैक्सीन डीएनए आधारित वैक्सीन, मतलब कोविड 19 में कई तरह की जो उसके उन्मूलन के लिए वैक्सीन आई है उसमें कई प्रकार हैं, जैसे कि वेक्टर वेरिएंट है, डीएनए आधारित वैक्सीन है, इस प्रकार की अलग अलग है। तो डीएनए बेस्ड वैक्सीन कौन सी है ये बताइए। तो देखिए 93 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें जायकोव डी हो जाएगा। जायकोव डी जो है ना वो असल में डीएनए बेस्ड वैक्सीन है। इसके बाद 93 के बाद 94 को देखते हैं। 94 में आपसे कहा गया कि बिजनेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो इसका हो जाएगा ए वाला, दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। 95 में कहा गया कि राष्ट्रीय राजमार्ग पर इंडियन एयरफोर्स एयरक्राफ्ट के लिए भारत की सर्वप्रथम आपातकालीन लैंडिंग सुविधा निर्मित हुई है, ये कौन सा राज्य होगा आपको बताना है। तो 95 का बी वाला हो जाएगा राजस्थान। इसके बाद सुजलाम एक सौ दिवसीय अभियान था, किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया, 96 को आप यहाँ देख रहे हैं।
और इसका 96 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा, जल शक्ति मंत्रालय, सुजलाम, जल से जल शक्ति, ठीक है। विश्व रोगी सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है, जल्दी बताइए। तो इसका हो जाएगा सी वाला, ठीक है, सत्रह सितंबर। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, नाइन्टी एट को देखते हैं। तेरहवां ब्रिक्स, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन, ये वर्चुअली अध्यक्षता इसकी किसने की थी, डिजिटल तरीके से हुआ था। तो 98 का डी हो जाएगा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई थी और ये तेरहवां था। निन्यानवे वाले में कहा गया कि 10 जो यहाँ देख सकते हैं आप, प्रतिष्ठित ten year Dubai golden visa प्राप्त करने वाले विश्व के प्रथम प्रोफेशनल गोल्फर कौन है? तो ये गोल्फर है कौन, इसमें से नाम आप देखेंगे तो इसका जो आयोग ने माना है वो करेक्ट आंसर क्या है, सी वाला है, यानी जीव मिल्खा सिंह। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 100, इसमें पैरालंपिक में दो पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन बनी है आपको देखना था। तो इसमें जो अवनी लेखारा है उनका नाम आता है और इन्हें हम यहाँ पर चुनते हैं। तो यहाँ तक हमने इसे देखा।